मद्य परेश की राजनीती में अब रामाएंड के किरदारों की एंट्री हो गई है चुनाओं के मौसम में कई सारे नेता दल बदल करते हैं और उनको अलग-अलग नाम दिया जाता है जिन में एक नाम विवीशन का भी होता है पूरु सीम श्रीरा सिंग चौहान ने तो मंच सही बीजेपी में आने वालों को विवीशन की संग्या दे कर इस बात को माना है कि कॉंगेस में कई विवीशन हैं जो उनके पास आ गए हैं जो पहले चौनाव के समय बीजेपी में आकर उनको अब फाइदा पहुचा रहे हैं शिवराज सिंग चोहन के पास एक नहीं बलकि कई विभीशन हैं जो उनको लंका जीतने में मदद करने वाले हैं दरसल विदिशा में कारिकरताओं के बीच पहुचे शिवराज ने बीजेपी जोइन करने वाले कॉंग्रेसियों को अपना विभीशन बताया इसके बाद जैश्री राम के नारी लगते हैं शिवराज सिंग चोहन आगे कहते हैं कि कॉंग्रेसियों के आने से वा अपने को सब बातें पता लग जाएंगी शिवराज के पहले रतलाम में सीम डॉक्टर मोहन यादव भी इसी तरह का बयान दे चुके हैं पूर्व कॉंग्रेस विधायक मनोच चावला और कॉंग्रेस के पूर्व महसचिव प्रमोद गुगालिया को सदस्यता दिलाते वक्त मोहन यादव ने उनको विविशन बताया था हालाकि ये पहला मौका नहीं है जब बीजेपी वाले कॉंग्रेसियों को विविशन बता रही है इससे पहले 12 मार्च 2020 को भी शिवरा सिंग चोहान ने जियोतिरादित सिंधिया को विविशन बताया था उस वक्त सिंधिया कॉंग्रेस छोड़ बीजेपी में जॉइन हुए थे सियासत में बयान के अपने ही माइने होते हैं विविशन केवल कॉंग्रेस से नहीं आ रही है बलकि बीजेपी के भी कुछ विविशन कॉंग्रेस के पास गए है बीजेपी छोड़कर गए पूर्मंत्री दीपक जोशी भी पार्टी छोड़कर विविशन वाला करदार निभा रही है वो चिनवाड़ा में कमलनाथ के बेटे नेकुलनाथ का प्रचार कर रही है हाला कि दीपक जोशी इन सब के बीच ये जरूर बोल रहे हैं कि उनको बीजेपी ने वापस बुलाया है बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष विशनुदत शर्मा और डॉक्टर नरुत्तम मिश्रा का नाम भी लिया कि उन्होंने अलग-अलग फोन करके मुझे दो निताओं से माफी मांगने के लिए कह था जो मुझे सुईकार नहीं था पहले समानी बीजी शर्मा जी और नरुतम इश्रा जी का फोन मेरे पास आया और मुझे से कहा गया कि आपको दो लोगों से घर जाकर माफी मांगना होगी तो मैंने कहा था मिए पार्टी से माफी मांगने के लिए त्यार हूं मैंने ऐसा कोई आश्रम भेवान नहीं किया जिससे इन बेक्तियों को किसी परकार का मेने नुक्सान पहुचा है दीपक जोशी वापस बीजेपी में नहीं गए लेकिन विपक्षियों के साथ रहकर विविशन वाली भूमिका निभा रही है हलाकि मध्यप्रदेश की राजनीती में देखा जाए तो सुरेश पचौरी दीपक सकसेना एकता ठाकुर जैसे कई बड़े चहरे हैं जो विविशन बनकर अपनी ही कॉंग्रिस को छोड़ाए हैं चिनों में इस तरह की बयानवाजी तो आम होती है लेकिन जरूरी है कि इस तरह की बयानवाजी में इस बात का ध्यान रखा जाए कि राजनीती में भाशा की मर्यादा ना तूटे